हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे विषय कला एवं शिल्प की Worksheet, सप्ताह है चौदह, कक्षा चतुर्थ। आज का उपविषय है जल संचार। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो देखिए बच्चों, इस तरह से आपको जल संचार का चित्र बनाना है। इस तरह से आप सभी बनाएंगे। देखिए इस तरह से गोला बनाएंगे। इसमें बच्चों देखिए आप बतख दिख रही है, मछलियाँ दिख रही है, ऑक्टोपस दिख रहा है, कछुआ दिख रहा है। तो इस तरह से आप पत्थर बनाएंगे, फूल पौधे बनाएंगे, घास बनाएंगे। ठीक है बच्चों, इस तरह से आप बनाएंगे और इसमें रंग भर के इसे कंप्लीट करेंगे। अगला है साड़ी डिज़ाइन। बच्चों आप सभी के घर में आपकी मम्मी साड़ी पहनती होंगी तो आपने देखा होगा कि उसमें अलग-अलग प्रकार के डिज़ाइन होते हैं। तो देखिए बच्चों आप सभी को भी इस तरह से एक डिज़ाइन यहाँ पे बनाना है, ठीक है, और इसे कंप्लीट करना है। इस तरह से बेल होंगी, बूटे होंगे, अलग-अलग तरह के डिज़ाइन होंगे बच्चों, तो आप सभी को ये बनाना है, ठीक है। अगला है भारत की स्वतंत्रता के पिचहत्तरवें वर्ष पर की जाने वाली गतिविधि। तो देखिए बच्चों, भारत की स्वतंत्रता पर की जाने वाली जो गतिविधि है वो क्या है? देखिए हर साल हम पंद्रह अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। तो इसके उपलक्ष्य में हमें क्या गतिविधि दी गई है? कागज़ तथा गत्ता से गांधी जी के तीन बंदरों का चित्र बनाने का हमें प्रयास करना है। ये बंदर क्या बोल रहा है कि बुरा मत देखो, बुरा मत बोलो और बुरा मत सुनो। तो इस तरह से आप सभी को तीन बंदर बनाने हैं। संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। आप दुख पर ध्यान देंगे तो हमेशा दुखी रहेंगे, आप सुख पर ध्यान देंगे तो हमेशा सुखी रहेंगे, क्योंकि आप जिस पर ध्यान देते हैं वही चीज़ सक्रिय हो जाती है। खाद्य रंग सफ़ेद, सफ़ेद रंग का खाद्य पदार्थ उदाहरण फूल गोभी, सफ़ेद प्याज, उड़द दाल, मूली आदि। पेय पदार्थ नींबू पानी। परिवार के साथ समय खेल, टिपी टिपी टैप, अपने परिवार और दोस्तों के साथ खेलें। दिन की गतिविधि अपने माता पिता के बचपन या शादी की तस्वीरें देखें। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। अगला है बच्चों, पानी से पैदा होने वाली बीमारियां जैसे डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया आदि से बचने का एक ही उपाय, मच्छर पैदा ना होने दें। देखिए बच्चों, आप सभी को पता है बरसात का मौसम है, जगह जगह पानी इकट्ठा होगा और उसमें मच्छर पैदा होंगे। मच्छर डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया जैसी बीमारियां कर सकता है। तो इससे बचने का क्या उपाय है? सप्ताह में एक बार कूलर को साफ़ करके सुखाएं, उसमें एक चम, बड़ा चम्मच टेमीफोस, डीजल या पेट्रोल का डालें। पानी की टंकियां व होदियों के ढक्कन हमेशा बंद रखें। टूटे फूटे बर्तन, टायर इत्यादि खुले में ना रखें, इसमें बरसात का पानी भर सकता है और मच्छर पैदा होते हैं। घर के आसपास पानी इकट्ठा ना होने दें। चिड़ियों के पानी के बर्तन, मनी प्लांट, फ्रिज की डिफ्रॉस्ट ट्रे, फेंगशुई पौधे का पानी इत्यादि प्रतिदिन एक बार अवश्य बदलें। तो बच्चों इस तरह से आप सभी अपनी Worksheet को हल करें। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को मेरा वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिख कर बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और सभी मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी का बच्चों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।